नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर नवरोज कपिल, और्थोपेडिक सर्जन इन हीलिंग हॉस्पिटल चंडिगर्ड काफी मरीज आते हैं मेरे पास जो बात करते हैं कि हमारी उंगलियों में जंजनाहट रहती है तो आज सोचा उसके बारे में इंफरमेटिव वीडियो जिसको कारपल टॉनल सिंड्रोम के नाम से कहा जाता है, उस पर बनाई चाहे रहती है। यूजली आपको तकलिफ क्या होगी आपको हाथ में दर्द होगा, आपको सुन पुना रहेगा, आप रात को जब भी सुबा उठेंगे तो उंगलियां सुन रहेंगी, इनमें कीडियां चलेंगी, दर्द होगा, ऐसी आपको फिलिंग आएगी। होता किन में है ये? यूजली ये 30-60 साल की महलाओं में जादा देखा जाता है 2-3 गुना मेल से बाकी शूगर के मरीजों में, गठिये के मरीजों में हो सकता है प्रेगनेंसी में आपका हो सकता है कई बार क्या होता है कि आप रात को गलत तरीके से सोए उसकी वज़ा से हो सकता है और भी इसके कई कारण है अब जो प्रेगनेंसी में कारपल टरनल सिंड्रोम होता है उसमें हम कुछ नहीं करते वो जब बच्चा पैदा होता है प्रेगनेंसी जब कतम होती है उसके बाद यूजली वो रिकवर कर जाता है लेकिन बाकी जो मरीज हैं उनमें हम क्या करते हैं उनमें पहला हम करते हैं सबसे पहले नाइट स्प्लिंट देते हैं आपको दवाईया देते हैं और हो सकता है कारपल टरनल में सूजन कम करने के लिए एक इंजेक्शन दे उससे मुस्टली लोगों को राम आ जाता है लेकिन पूरा राम सिर्फ 10% लोगों में ही पाया जाता है और ये रेकरेंस बहुत ज़ादा होता है अगर उससे आपको राम नहीं होता तो हमें छोटी सी सर्जरी जिसमें छोटा सा 2-3 cm का चीरा लगाते हैं आपकी कारपल टरनल के ऊपर का जो फेशिया है उसको रिलीस कर देते हैं तांकि आपकी नर्व को जगा मिल पाए और अंदर का प्रेशर कम हो जाए उससे आपके सिम्टम्स कम हो जाते हैं तो ये था कारपल टरनल सिंड्रोम में पूरी जानकारी अगर आपको कोई भी और प्रशन हो तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में को कमेंट करके पूछ सकते हैं अगर आपको फिर भी लगे तो आप हमें कभी भी कंसल्ट कर सकते हैं, थेंक यू